नमस्कार आप देख रहे हैं जन्ता टीवी और मैं हूँ आपके साथ अभिशीक बुलिटन का रूप करते हैं और सबसे पहले आपको बता दे कि 2022 का चुनावी विगुल आज से बज चुका है निर्बाचन आयोग ने राज्यों का दोरा करने के बाद चुनाव की तारीक और तयारियां परखने के बाद मन्थन किया था और आज पांच राज्यों के विदान सभा के चुनाव की तारीक का ऐलान कर दिया है उत्तर प्रदेश में आठ चरनो में मदान होगा मुख निर्बाचन आयोग्त सोशील चंद्रा ने कहा कि कोरोना सेफ चुनाव कराना इलेक्शन कमीशन के जिम्मेदारी है हम इसके लिए तयार है मुख निर्बाचन आयुक्त सोशील चंद्रा ने बताया कि उत्तर प्रदेश में 7 चरण में मतदान होगे मतदान में पहले चरण का मतदान 10 फरवरी को होगा प्रदेश में 10 फरवरी को पहले चरण, 14 फरवरी को दूसरे चरण और 22 फरवरी को तीसरे चरण का चुना होगा 23 फरवरी को चोथे चरण, 27 फरवरी को पांचवे चरण, और 3 मार्च को छठे चरण और 7 मार्च को 7 वे चरन का मद्दान होगा इसके बाद 10 मार्च को मतगणना होगी तो यूपे में 7 चरन में चुनाव होगी 10 फरवरी से चुनाव होगा और 7 मार्च तक होगा इसके बाद जो सभी पांच राज्य है उसके साथ उत्तर प्रदेश के भी 10 मार्च को चुनावों की जो मतगरना होगी उसकी गिंती होगी और इसके बाद तय हो जाएगा कि उत्तर प्रदेश में किसकी अब सरकार है तो 10 मार्च तक अब लोगों को इंतजार करना होगा और 10 पहले चरण का मतदान उत्तरप्रदेश में 10 फ़रवरी को होगा और सात्वे और आखरी चरण का मतदान 7 मार्च को होगा उत्तरप्रदेश में बिधानसबद चुनाव की तारीखों का एलान हो गया इसके बाद मुख्मंत्री योगी आदित्यनात ने दावा किया है कि जनता जनारदन की आशिरभात से प्रचंड बहुमत की सरकार बनाने में सफलता हासिल होगी योगी ने कहा कि लोक्तंद्र के महाफर्व में प्रदेश के चुनाव की तितियों की घोशना का स्वागत भारती जनता पायटी डबल इंजन की सरकार की उपलब्धियों की आधार पर जनता जनारदन की आशिरभात से प्रचंड बहुमत की सरकार बनाने में सफल होगी तो प्रचंड बहुमत की सरकार बने किस तरीके की बात सूबे के सीम योगी आदित्यानाथ ने कही है और कही है कि जनता का आशीरबाद भारती जनता पायटे को फिर से मिलेगी और फिर प्रचंड बहुमत के साथ बिजेपी की सरकार बनेगी उत्रप्रदेश में होने बाले विधानसवा चुनाव को लेकर मुखमंत्री योगी आदित्यनाथ बेहद उत्साहित है उनका उत्साह लखनव में दूरदर्शन के यूपी कॉनकलेब में दिखा मुखमंतरी योगी आदित्यनात ने उत्तर प्रदेश सरकार की उपलब्धियों को बना दे के साथी कहा कि प्रदेश में होने बाले विधानसवा चुनाओ को लेकर बिपक्ष के पास कोई मुद्दा नहीं है उन्होंने भी कहा कि बिपक्ष के पास कोई मुद्दा नहीं है मुद्दा बिहीन है बिपक्ष और अब चाहे वो भाई बहन हो या फिर चाहे चाचा भतीजा और बुवबबववा हो प्रदेश में कोरोना संक्रमाण की पहली और दूसरी लहर में इनका कोई अता पता नहीं था पेशीवर दंगाईयों को मुख्यमंतरी आवास में बुलाके सम्मानित किया जाता था सरकार और पुलिस उनके सामने गिरगड़ा थी थी दंगाईयों के सामने 2017 के बाद भी प्रवड़तन आया है आज पेशीवर दंगा किसी बिल के अंदर छुपावा है या दोसे लोग की यात्रा में जा चुका है उत्तर प्रदेश के अंदर खुल करके सिर उठा करके दंगा करके चलने का दो सास नहीं कर सकता है 2017 के पहले प्रदेश के अंदर आतंग बादी जहां मरजी वहां बिस्पोर्ट कर लेते थे 2017 के बाद एक भी बिस्पोर्ट नहीं हुआ एक भी दंगा नहीं हुआ ये फ्रक साथ है 2017 के पहले प्रदेश की बेटियां असरक्सित थी वे श्कूल नहीं जा पाती थी बहुत सारे परिवार ऐसे थे जो अपनी बेटियों को उत्तर प्रदेश में एडमिशन, स्कूल और कॉलेजेज में करवानी के वज़ाए उत्तर प्रदेश के बाहर करवाती थी अपने दूर के रिस्तेदार क्या भेजती थी 2017 के बाद ये प्रिवर्तन साप आया है कि उत्तर प्रदेश की बेटी उत्तर प्रदेश के अंदर है उत्तर प्रदेश में विधानसभा चुनाव का बिगुल बच चुका है जिसके बाद राज में आदर्श आचार सहिता लागू हो गई है इस दो रंद सरकारी मशिनरी चुनाव आयों के नियंतर में रहेगी मदान और मतगरना के बाद नतेजों की आधिकारिक गोशना के साथ ही आचार सहिता हटा दी जाएगी तो उत्तर प्रधीश में आचार सहिता लगते ही जिलों में लगे होर्डिंग्स, पोश्टर और बैनरों को नगर निगम की ओर से हटाना चालू हो गया है आपको बता दे कि चुनाव आचार सहिता लागू होने के बाद कई नियंबी लागू हो सकते हैं इनकी अवहेलना कोई भी राजनेतिक डल या नेता नहीं कर सकता इसके तहट सरकारी धन का इस्तमाल किसी विशेस राजनेतिक डल या नेता को फाइदा पहुँचाने वाले काम के लिए नहीं होगा इसमें सरकारी विमान या सरकारी बंगले का इस्तमाल भी चुनाओ प्रचार के लिए उप्योग नहीं हुआ होगा तो हम आपको तस्वेट भी दिखा रहे हैं नगर निगम अब सक्री हो गया है और जो पोश्टर और वैनर निगम लगे हुए उसको हटाने में पूरी कोशिश में नगर निगम लग चुका है वैनर पोश्टर को हटाने लगे हैं तो इसी प्रकार से अब आचार सहिता की जो नियम होगा उसका पालन करना सूबे की लोगों को बहुत ज़रूरी होगा हमारे साथ जंता टीबी के स्टेट हिड अनिल की अंकूर जी जुड़े हैं उनके पास चलते हैं अनिल की अंकूर जी अगर कहा जाए कि 2022 विधान सभा उत्तर प्रदेश का चुनाव सबसे बड़ा चुनाव कहा जाता है यहां से रास्ता दिल्ली का तय होता है चुनाव की बेगल बजच चुकी है। जिनाव आयू सक्री हुए चुनाव आयू में सक्री होते ही पहले अलम जितने भी होल्डिंग से परकल पार्टीज के जितने चुनाव पचार थे जो सलकों को च्छेके हुए थे ना कि बहुत लखनों में बलकि उत्तर प्रदेस के तमाम हिस्तों से जम तमाम सहरी इलाकों से जिसकी मिर्सपुल्टी रिज्यास हैं नगर निगम हैं जो भी नगर पालका पंचायते हैं उन्होंने उनके अध्कारियाने को हटाना सुरू सीधे तकाल प्रभाव से जिला निर्वाचन अध्कारी जो की कलेक्टर होता है उसके अधीन पूरी विवस्ता आ गई है अब र पूरी विवस्ता सक्री हो कई है और एक एक चीज़ पर निगरानी रखी जाने की विवस्ता की जा रही है जैसा कि आपको दानू यह जैसा चुनाओ की घुश्रा होने के बाद सबसे बड़ी घटना होई उत्ता प्देश में जैसा कि पहले भी होता आया है चुनाओ सक्रा रूल में सक्राइट में उत्तर प्देश की जो सकते हैं कानपूर व姜े कौमिस्यनेट है और अरून ने अपने वियारस ले लिया है लेने के बात इक खागी का रहा है वोD कनौस। चनाव लड़ेंगे इसी प्रिकार एक दूसरे अधकारी है जो आईडी में अफसर दे और राजयों सर्टिंग उन्होंने भी वियास ले लिया है वह बहुता है कि गाईयाबाद के साहिवाबास से चनाव लड़ेंगे तो इस चनाव सक्रिया यह सुरू हो गई है अभी तो प्रदेश के नेताओं ने अपनी अपनी प्रत्क्रिया भी दी है इस दोरान उन्होंने क्या कुछ कहा है हमापको सुनाते हैं नए भारत के नए उत्तर प्रदेश में लोक तंद्र का ये महापर्व का हम हिर्दे से स्वागत करते हैं दस मार्च दोहजार बाइस को जब उत्तर प्रदेश विधान सवाच चुनाओ के पेड़ा माएंगे तो भारतिय जन्ता पार्टी प्रचंड बहुमत के साथ जन्ता जनारदन का स्रिवात प्राप्त करने में सफल होगी इसमें कोई संदे नहीं होना चाहिए हाँ करोना महमारी के दोरान सतरक्ता और साउधानी हम जरूर रखें प्रचंड बहुमत के साथ भारतिय जन्ता पार्टी की स्तरकार उत्तर प्रदेश के अंदर पुना बनेगी यह मुझे पुरा विश्वास है छुनाओ केरे करता को भी थी हर राजनितिक डल से जो भी जुडा हुआ हुआ अधिश्व की घोष्णा कर दी है साथ मार्च को अंतिम्चन्ण का मद्दान संपन्थ हो जाएगे और दस मार्च को ओटो की गिंती हो जाएगे और दस मार्च को मैं मानता हूं कि गैरा बजे तक चूब्च मद्दान होता है तो गैरा बजEE 고 this पूरा संकेत लगभग आजाता है तो दस मार्च को गेरा बज़े समाजवादी पार्टी का जंता बारा बजा देगी और फिर से कमल खिला देगी फिर से गुंडा गर्दी दंगा जमीन पर कबजा मकान पर कबजा दुकान पर कबजा विकास कारियों में व्रहष्टा चार इस पढ़नी देना दुपाद्या ने सोच दिया है जो विचार दिया है उस विचार को लेकर हम लोग चलते हैं छोटी मोटी बातों में हम लोग नहीं पढ़ते हैं कभी नहीं पढ़ते हैं ना जातिवाद ना छेत्रवाद ना परिवारवाद ना बंसवाद क्यों राष्ट और देस का सम्मान और ये गरीब का कल्यान कैसे होगा गरीब खुसाल कैसे होगा उसके लिए परीसरम के पारा कष्टा करते हैं स्वागत करता हूँ एंतितियों का भाजपा की दो कोश्य थी चुनाओ टले वो नहीं टला दूसरी कोशिश थी चुनाव पूरप से सुरू होता प्रदेस हुए चुनाव यूग ने नहीं माना पश्चिम में इनकी बहुत गुरी हालत है मुदी जी और अमित्सान ने बंगाल और बिहार में यी बीमारी बहाई थी मुझे उमीद है कलाई से अगर प्रद्वन लागू होंगे तो यहां कम से कम यह बच बेरोजगारी चरम पहन नौजवान अपनी मुठ्यां भीच कर सलक पर आ गया है भाजपा के खिलाव साथ से मौतें जो किसानों की हुई है वो भारती जंता परप्टी पर भारी पढ़ेंगी मतलब उत्तर प्रदेश में भासपाइक गवर्मेंट नहीं बढ़ने वाली बद दावे से करो गवर्मेंट तो छोड़ जिए यह सैकड़े की संख्या नहीं पार करेंगे आज ही का तो अज़ार था आज दिखे कर सरकारी कमचारी और अधिकारी जो इनके इशारे पर काम कर रहे थे उन्हें मालूम है आने वाली सरकार इनकी नहीं है तो इनके गलत आदेश नहीं माने जाएंगे योपे चुनाओ की तारीखों का एलान हो चुका है और सभी दलों ने इसका स्वागत करते हुए अपनी अपने जीत के दाबे भी किये इस बीच कानपूर के पुलिस कमिशनर असीम अरुन ने वी आरेस के लिए आवेदन किया है उन्होंने जारी किये गए बयान में कहा है कि मुखमंत्री योगी आदितिनात ने उन्हें भाजपा में शामिल होने का प्रस्ताव दिया है इसके बाद भी उनके विधान सभा चुनाओ लड़ने के कयास लगाय जा रहे हैं संबंध में बयान जारी करते हुए उन्होंने कहा कि मैंने एक्षिक सेबा निवरित्य के लिए आवेदन दिया है क्योंकि अब राष्ट और समाज की सेबा एक नए रूप में करना चाहता हूँ मैं बहुत गरवान्दित हूँ इसका अनुभो भी कर रहा हूँ मुख मंतरी योगी आदितिनात ने मुझे भाजपा की सदस्ता की योगी समझा है अनिल के अंकुर जी हमारे साथ जुड़े हुए स्टेट हेड है हमारे अनिल के अंकुर जी अब सिलसिला ये भी सुचिरू हो चुका है कि जो प्रशासनिक अधिकारी थे अब वो भी चुनाव लड़ना चाहते थे जो आप पहले भी कह रहे थे जी देखे सबसे बड़ी बात है कि प्रशासनिक अधिकारी की सबसे बड़ी एक सोच होती है कि उस सत्ता के चर्म पर पहुँचे सत्ता के चर्म पर पहुँचने के लिए वो कोई भी हथकल्ब को तरीके को अपनाने को हमेशा तयार रहते हैं क्योंकि एक परना फर्मूला है कलिक्स नेवर भी फ्रेंड तो जब अगर उस अगर वह अधकारी अपनी पोस्ट पर रहेंगे तो उनके जो साथ ही है जो उनके साथ के बैच मेड है कहीं ने कहीं से प्रदुन्दी रहेंगे जब आप सीधे राजनीट में प्रविस कर जात है कि अधिकारी हुआ करते थे यहां तक की बिछार की डेजीपी का उदारन है तो बहुत सारे ऐसे चीज़ है क्योंकि सत्ता और शोहरत हर किसी को चाहिए होता है और इसी की लड़ाई अब लड़ते हुए दिखाई दे रहे हैं बहुत बहुत शुक्रिया अंहिल के अंकु परिको सभी 70 विधानसवा सीटों पर मद्दान होगा जिसको लेकर सीम पुषकर सिग्धामी ने चुनाव आयोक को धन्यबाद करते हुए सूबे में सरकार बनाने की बात कही है अधार पर काम करेंगे उसी अधार पर आगे बढ़ेंगे लेकर अच्छे गृप से इस बार बीजेपी आगे बढ़ेगी और हमने जो नारा दिया है अपकी बार साट पार हम अपने कामों के अधार पर यहां का इतियास बदलेगा और तो वहें पूर्व सीम और कॉंग्रेस के वरिष्टे नेता हरी शिराबत ने प्रिसवारता की है और चुनाव आयोग को धन्दबाद दिया है हरी शिराबत ने सुबे में सरकार बनाने के साथ कहा कि कुछ ही दिन बचे हैं कुशासन खत्म होने में हलो 14 फरवरी को उत्राखन परिवर्तन के पक्ष में मद्दान करेगा मानी चुनाव आयोग ने आज उत्राखन सहीत पांचू राजियों में चुनाव की तितियां घोशित कर दी हैं हम उसका बहुत-बहुत स्वागत करते हैं कॉंग्रेस उस सुपता से इन तितियों की प्रतिक्षा कर रहे हैं कॉंग्रेस कारिकरता चुनाव के लिए पूरी तरीके से सन्नद हैं उनमें जोश है और सबसे बड़ी बात यह है कि उत्राखन के मद्दाता में भी चुनाव के लिए बहुत जोश है भाजबा के बड़ते कुनबे में एक और बड़ा नाम शामिल हो चुका है आमादमी पार्टे के वरिष नेता रविंद जुगरान का शामिल हो गया है नाम बता दे की पार्टे के हरिद्वार रोडिसित चुदा फरवरी को चुनाव की तारिक निश्चित कर दी गई है कोडो कंडेक्टास से लागू हो गया है पार्टी चुनावयों के दिशा निर्दोस्वे का नुडूप अब आगे बढ़ेगी और हम लोगों ने पिछले छे महिने से चुनाव में एक ब्रत तयारी की है बूत और पर्ना पर्मू का स्थर तक हमारा एक कारिय करता खड़ा है तो निश्चित रूप से हम चुनावयों की गाड़ लाइन के नुसार काम करेंगे 2017 से बड़ी विजय प्राप्त होगी उत्राखण में विधानसभा चुनाव का एलान हो गया है 14 फर्वेरी को उत्राखण में मतदान होगा मतदान की तारीखों का एलान होने के बाद सियासी हलचल भी बढ़ गई है कॉंग्रेस के वरिश नेता और पूर्वी कैबिनेट मंतरी यश्पाल आरे और भाजपा नेता केंद्री राज्य मंतरी अजे भट ने चुनाव को लेकर अपनी प्रत्क्रिया दिया है सुनी तो सब जाहिर है कि कॉंग्रेस की मजबूत इस्तिति है उत्राखण में और जितनी जहां-जहां मुझे जानने का रैलियों में सामील होने का मौका मिला है इस दिन हम चुनाव जीतते हैं उसी दिन से हमारा आगले चुनाव की तेयारी लगती है सेवा करते हूं हम जनता की सेवा करते हैं वोट जनता अपने इस नहीं प्रेम के साथ देती है और जिस तरह अभी हमने जो यात्रा निकाली थी बीजै संकल पे यात्रा जो सहलाब जन सहलाब उमर्ड के जनता का आया है उससे साफ हो गया है कि उत्राखंड में भारी बहुमत से भारती जनता पार्टी पुना आ रही चले इस खबर के साथ फिलाल इस बूलिटन में बस अतना ही और खबरों के लिए आप देखते रहें जनता टेवी नमस्कार